अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पे welcome कहती हूँ। आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं Plagiarism के बारे में एंड Types of Plagiarism को भी कवर करने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर। इन एडिशन हम ये भी बात करेंगे कि what is not a plagiarism, कि क्या चीज़ है जो Plagiarism नहीं होती, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं Research Methodology आपको ईजीएस्ट वे में और सिंपलेस्ट वे में पढ़ाऊँगी इंशाल्लाह, तो वैसे ही मैं पूरी कोशिश करूँगी कि मैं इस लेक्चर को भी सिंपलेस्ट वे में डिलीवर करूँ, ठीक है। और अगर आपने रिसर्च के प्रीवियस लेक्चर्स नहीं सुने तो आपको उनका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उस लिंक के ऊपर क्लिक करके जो रिसर्च के प्रीवियस लेक्चर्स हैं उनको अप्रोच कर सकते हैं। तो एनी how time को वेस्ट किए बगैर जो हमारा आज का लेक्चर हम करते शुरू। What is plagiarism? Plagiarism क्या है? बेसिकली जब भी हम किसी और पर्सन के आइडियाज़ को, उसके वर्ड्स को क्रेडिट दिए बगैर अपना बना के यूज़ करते हैं ना, उसको कहते हैं Plagiarism. जैसे अभी मैंने खुद भी यहाँ पे Plagiarism किया है। कैसे? मैंने यहाँ पे जो डेफिनेशन कोट की है, जो डेफिनेशन पुट किया है यहाँ पे, वहाँ पे मैंने जो सोर्स था उसको मेंशन नहीं किया। बेसिकली ये मेरियम वेबस्टर से डेफिनेशन ली गई है, ठीक है। तो अभी मैंने क्या बताया आपको कि using another person's words और ideas as your own without giving credit to the source, ठीक है, कि जिस सोर्स से आपने आइडियाज़ और वर्ड्स लिए हैं उसको अपने तौर पे प्रेजेंट कर देना और उस सोर्स को क्रेडिट ना देना, ठीक है, उस सोर्स को मेंशन ना करना, तो इसको कहते हैं Plagiarism. क्लियर? जैसे कि मैंने अभी आपको अपनी ही एग्जांपल दे दी कि यहाँ पे मैंने डेफिनेशन कोट की है, ये मेरियम वेबस्टर्स डिक्शनरी से ली गई है, लेकिन मैंने यहाँ पे सोर्स को मेंशन नहीं किया हुआ, तो ये क्या हो गया जी? Plagiarism. क्लियर? अब Plagiarism की फर्दर टाइप्स हैं, कौन कौन सी? एक कंप्लीट Plagiarism, फिर सोर्स बेस्ड, फिर डायरेक्ट, उसके बाद सेल्फ और ऑटो, फिर है पैराफ्रेजिंग, फिर इनएक्यूरेट ऑथरशिप, फिर उसके बाद है मोज़ेक, फिर एक्सीडेंटल। ये टाइप्स है Plagiarism की, टोटल एट। इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। पहले बात करते हैं हम लोग कंप्लीट Plagiarism की। इस कंप्लीट Plagiarism के अंदर क्या होता है कि रिसर्चर जो कि रिसर्च करने जा रहा है वो किसी की मैन्यूस्क्रिप्ट या उसका कोई भी जो भी स्टडी, जो भी उसका वर्क है, उठा के उसका नाम मेंशन किए बगैर एज it is सारा वर्क उठा के अपना नाम लिख के सबमिट करवा दे, इसको कहते हैं कंप्लीट Plagiarism. जैसा कि रिसर्चर टेक्स अ मैन्यूस्क्रिप्ट और study that someone else created, या मैन्यूस्क्रिप्ट है या स्टडी जो किसी और ने बनाई होती है, और क्या करता है, and submitted it under his और हर नेम, अपना नाम लिख के सबमिट करवा देता है। यह है कंप्लीट Plagiarism। अब हम बात करते हैं सोर्स बेस्ड Plagiarism। इसमें क्या होता है, रिसर्चर एक ऐसा रेफरेंस कोट कर देता है जो कि एग्जिस्ट ही नहीं करता, ठीक है, या रिसर्चर ने डाटा जो है वो सेकेंडरी सोर्स से उठाया होता है और वहाँ पे वो प्राइमरी सोर्स मेंशन कर देता है। फॉर एग्जांपल, आप कोई भी रिसर्च लिख रहे हो, उसमें आपने जो सोर्स लिया है, जिस सोर्स से, जिस वेबसाइट से, जिस बुक से, जिस रिसर्च पेपर से आपने मटेरियल लिया है, आपने क्या किया है, उस सोर्स की जगह, उस बुक की जगह आपने किसी और जगह का मटेरियल मेंशन कर दिया है, ठीक है, यानी कि क्या हो गया, इसमें मिसलीडिंग साइटेशन हो गई हुई है, ठीक। इसके अलावा फॉर एग्जांपल, आप कोई भी एक आर्टिकल पढ़ रहे हो और उसका प्राइमरी जो लिंक है वो कोई और है, सेकेंडरी जो लिंक है वो कोई और है, आपने डाटा लिया है सेकेंडरी, लेकिन आपने मेंशन वहाँ पे प्राइमरी कर दिया है, तो ये भी क्या हो गया, ये भी मिसलीडिंग साइटेशन हो जाएगी। इसको क्या कहते हैं हम लोग, सोर्स बेस्ड, ठीक है, कि हम लोगों ने सोर्स एक्यूरेटली मेंशन नहीं किया, इसको कहते हैं सोर्स बेस्ड Plagiarism। जैसे कि स्क्रीन पे देखें, researcher references a source that is incorrect और डज नॉट एग्जिस्ट, एग्जिस्ट नहीं करता, यानी कि मिसलीडिंग साइटेशन की जाती है उसके अंदर। या फिर researcher uses secondary source of data but only cite primary source, ठीक है, सिर्फ और सिर्फ प्राइमरी सोर्स कर देता है वो साइट, लेकिन उसने क्या किया है, उसने सेकेंडरी डाटा यूज़ किया होता है। अब जो नेक्स्ट टाइप है वो क्या है, डायरेक्ट Plagiarism, जिसमें एक पर्सन क्या करता है, एक रिसर्चर क्या करता है, वो जो दूसरा ऑथर होता है उसके वर्ड्स को वर्ड फॉर वर्ड, यानी कि एज इट इज़ अपने वर्क के अंदर पुट कर देता है, उसमें कोटेशन मार्क का भी यूज़ नहीं करता, उसमें एट्रीब्यूशन भी नहीं देता, ठीक है। Researcher copies the text of another author word for word, जैसा दूसरे ऑथर ने लिखा है वो वैसे ही उसका वर्क उठा के कॉपी करता है, without the use of quotation marks और एट्रीब्यूशन, ना वो उसमें कोटेशन मार्क यूज़ करता है और ना ही कोई एट्रीब्यूशन देता है। तो ऐसे Plagiarism को हम कहते हैं डायरेक्ट Plagiarism। फिर इसके बाद हम बात करते हैं सेल्फ और ऑटो Plagiarism। अब सेल्फ और ऑटो Plagiarism क्या है कि रिसर्चर ने अपने पहला एक वर्क पब्लिश करवाया हुआ है, ठीक है, रिसर्चर ने उस पब्लिश्ड वर्क से अपना मटेरियल उठाया और अपने जो न्यू वर्क वो लिख रहा है उसके अंदर उस मटेरियल को रीयूज़ कर लिया, लेकिन उसने यह किया, उसने जिस वर्क से मटेरियल उठाया था उस वर्क को साइट नहीं किया, उस वर्क को एट्रीब्यूशन नहीं दी, ठीक है। तो इसको कहते हैं सेल्फ और ऑटो Plagiarism। जैसे कि स्क्रीन पे देखें, Researcher reuse significant portions of his or her previously published work without attribution, कि रिसर्चर अपने ही प्रीवियसली पब्लिश्ड वर्क से कुछ सिग्निफिकेंट पोर्शन जो है उसको रीयूज़ करता है, लेकिन एट्रीब्यूशन नहीं देता। तो ये सेल्फ और ऑटो Plagiarism. और इन एडिशन मैं आपको बता दूं कि अगर आपने कोई वर्क पब्लिश करवाया है प्रीवियसली तो आप उसका डेटा अपने न्यू वर्क के अंदर यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसमें आपने एट्रीब्यूशन लाजमी देना होता है। अच्छा, नेक्स्ट है पैराफ्रेजिंग Plagiarism. इसमें क्या होता है कि किसी और ने कोई वर्क लिखा था, आप उसका वर्क उठाते हो एज इट इज़, लेकिन उसमें कुछ माइनर चेंजेस कर देते हो, ठीक है, माइनर मतलब छोटी मोटी चेंजेस कर देते हो और उसको अपने खुद के वर्क के तौर पे प्रेजेंट करते हो, इसको कहते हैं पैराफ्रेजिंग Plagiarism. यानी कि use of someone else writing with some minor changes in the sentences, कि कुछ माइनर छोटी मोटी तब्दीलियां कर दी आपने, and using it as one's own, और इस तरह शो कराते हैं जैसे कि आपका अपना ये वर्क है। इसको कहते हैं हम लोग paraphrasing plagiarism. And then inaccurate authorship. अब इस अनएक्यूरेट ऑथरशिप में क्या होता है कि रिसर्चर जो है उसने एक मैन्यूस्क्रिप्ट के अंदर अपना कंट्रीब्यूशन तो दिया है, लेकिन उस रिसर्चर को उसका क्रेडिट नहीं मिला, ठीक है। या फिर रिसर्चर जो है उसने रिसर्च के अंदर अपना कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं दिया, लेकिन उसको रिसर्च का क्रेडिट मिल गया, यानी काम किसी का, इसको कहते हैं अनएक्यूरेट ऑथरशिप। ये भी एक Plagiarism की टाइप है। जैसे कि स्क्रीन पे देखें, researcher contribute to a manuscript but does not get credit for it, ठीक है, कि रिसर्चर ने कंट्रीब्यूट तो किया है लेकिन उसको इसका क्रेडिट नहीं दिया गया, उसको इसका जो नेम है उसके साथ पब्लिश नहीं किया गया। And then researcher gets credit without contributing to the work. Researcher ने कोई कंट्रीब्यूशन दी ही नहीं है वर्क के अंदर और उसी के बगैर ही उसने क्रेडिट ले लिया है। ये क्या है? अनएक्यूरेट ऑथरशिप है। उसके बाद मोज़ेक Plagiarism. इसमें रिसर्चर क्या करता है कि अपने लिखे हुए वर्क के अंदर किसी और के लिखे हुए वर्क को भी ऐड कर देता है, ठीक है, यानी कि किसी और की फ्रेजेस, किसी और के टेक्स्ट को उठा के अपने लिखे हुए टेक्स्ट के साथ साथ मिला के लिख देता है। जैसे कि स्क्रीन पे देखिए, researcher interlace someone else para someone else phrase or text within his her own research. वो अपने ही रिसर्च के अंदर किसी और की फ्रेजेस और टेक्स्ट को भी डाल देता है, ठीक है, इसको कहते हैं मोज़ेक। या फिर रिसर्चर कहता है researcher find synonyms for the author's language while keeping to the same general structure and meaning of the original. कि क्या है, स्ट्रक्चर भी वही है, मीनिंग भी वही है, बस वो जो ऑथर ने लैंग्वेज यूज़ की है ना उसके कुछ सिनोनिम्स डाल देता है।
तो ऐसी रिसर्च जिसके अंदर एक रिसर्चर क्या करता है कि रिसर्चर जो ऑथर होता है उसका जनरल स्ट्रक्चर, उसके जो ओरिजिनल मीनिंग था वो भी सेम रखे, और लेकिन ऑथर की जो लैंग्वेज होती है उसको कुछ कुछ सिनोनिम्स ऐड कर दे, ठीक है, कुछ कुछ सिनोनिम्स ऐड कर दे लेकिन बाकी सारा स्ट्रक्चर जो है वही रखे। और उसके अलावा रिसर्चर अपनी ही टेक्स्ट के अंदर किसी और के फ्रेज या टेक्स्ट को ऐड कर दे, इसको हम कहते हैं मोज़ेक Plagiarism. फिर है हमारी एक्सीडेंटल Plagiarism. ये क्या होती है? ये जब भी कोई ऑथर यानी कि कोई रिसर्चर रिसर्च कर रहा होता है तो अनइंटेंशनल पैराफ्रेजिंग कर बैठे या फिर मिस्टेक्स को निगलेक्ट कर दे, उसको कहते हैं हम लोग एक्सीडेंटल Plagiarism. जैसे कि occurs because of neglect, mistakes और अनइंटेंशनल पैराफ्रेजिंग। जब अनइंटेंशनल पैराफ्रेजिंग की जाए या फिर मिस्टेक्स को निगलेक्ट किया जाए उसको हम कहते हैं एक्सीडेंटल Plagiarism. तो ये सब Plagiarism की टाइप्स थी। अब बात ये कि what is not plagiarism, plagiarism क्या नहीं है? कॉमन नॉलेज। कॉमन नॉलेज क्या है? Electron, proton, science based facts, ये सारे सारे कॉमन नॉलेज जो कि सेम फॉर एवरीवन, हर एक के लिए सेम हो, उसको कहते हैं कॉमन नॉलेज। जैसे लोग कैन
की मॉडल की बात की जाए, एंजाइम्स की बात की जाए, मतलब वो knowledge which is same for everyone, ठीक है, उसको कहते हैं हम लोग कॉमन नॉलेज। फिर है expressing an idea in your own words and giving credit, ठीक है, क्रेडिट देना है और अपने वर्ड्स में आइडिया को प्रेजेंट करना है, ये भी क्या है, Plagiarism नहीं है। फिर है डायरेक्ट कोट को यूज़ करके आपने उसमें भी क्रेडिट देना है, यानी कि जिसकी आपने कोटेशन ली है आपने उसको डायरेक्ट यूज़ किया है, लेकिन क्रेडिट लाजमी देना है। क्रेडिट नहीं दिया तो Plagiarism है, क्रेडिट दे दिया तो Plagiarism नहीं है। फिर stating a fact and giving credit, in short credit लाजमी देना है आपने। जब भी किसी के आप वर्ड्स बोरो कर रहे हो तो आपने वहाँ पे क्रेडिट लाजमी देना है। फैक्ट दिया है फिर भी क्रेडिट, जैसे कि कॉमन नॉलेज है आप शेयर कर रहे हो तो वहाँ पे भी आपने क्रेडिट लाजमी मेंशन करना है। Using multiple paraphrasing technique at the same time, जैसे कि हमने पीछे देखा, अगर हम मोज़ेक देख रहे थे या उससे पहले देख रहे थे कि हम क्या कर रहे हैं, स्ट्रक्चर सेम रख रहे हैं, ओरिजिनल जो मीनिंग था वही रख रहे हैं और बस पैराफ्रेजिंग में माइनर चेंजेस कर रहे हैं लैंग्वेज के अंदर, थोड़े बहुत वर्ड्स को चेंज करके, तो वो क्या है, वो Plagiarism हो गया। यहाँ पे क्या है, स्ट्रक्चर चेंज करना है, ठीक है, ओरिजिनल मीनिंग है वो भी चेंज करना है, इसके अंदर मल्टीपल टेक्निक्स यूज़ करनी है पैराफ्रेजिंग की, तो क्या होगा वो, वो फिर Plagiarism नहीं होगा। फिर है यूज़ ऑफ क्रेडिबल सोर्सेज, इसके अंदर विकीपीडिया, ब्लॉग्स वगैरह क्रेडिबल सोर्सेज नहीं होते, क्रेडिबल सोर्सेज होते हैं जो बिल्कुल ऑथेंटिक वेबसाइट्स हों। फिर है use of updated information on formatting styles, ठीक है, ये सब क्या है, these all are known as not plagiarism, इन सबको हम कहते हैं ये Plagiarism नहीं है, ठीक है। तो I hope कि आपको Plagiarism क्या होता है, उसकी टाइप्स क्या है और व्हाट इज़ नॉट Plagiarism ये क्लियर हो चुका होगा। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक दुआ में खास याद रखिएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में अपना ओपिनियन भी शेयर करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you for watching.